घर पे दावत है रखी और समझ में नहीं आ रहा कि यार मीठे में ऐसा क्या बनाया जाए जो फटाफट से भी बन जाए और बहुत ही टेस्टी हो। तो आप मीठे में इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। ये है किमामी सेवैयाँ। आपने दूध वाली सेवैयाँ तो बहुत खाई होंगी और अगर आपने Kimami Sevaiyan अभी तक ट्राई नहीं की है तो आप मेरे कहने पे इस रेसिपी को ट्राई कीजिए। इसे बनाना काफ़ी आसान होता है और सबसे ख़ास बात, ये बजट में रेसिपी बन करके तैयार हो जाती है और देखने में ऐसी लगती है कि ये बहुत ही ज़्यादा महंगी वाली रेसिपी हो। तो चलिए शुरू करते हैं इस रेसिपी को बनाना। और अगर आपको ये वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगे, वीडियो को LIKE करना, इसे ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और देर नहीं करते हैं, रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो ये देखिए, मार्केट में आपको ये सेवैयाँ मिल जाएंगी। आप किसी भी ब्रांड की, किसी भी कंपनी की सेवैयाँ यूज़ कर सकते हैं और मैं यहाँ पे कोई ऐड नहीं कर रही हूँ, तो जो भी सेवैयाँ आपको मिल जाए आप ले लीजिए। इस तरीके से पतली वाली हमें सेवैयाँ लेनी है और इसे हम इस तरीके से तोड़ लेंगे क्योंकि ये एकदम बड़ी-बड़ी स्टिक के जैसे आती हैं, तो इसीलिए हम इसे तोड़ लेंगे और अच्छी तरीके से तोड़ लेंगे। इन्हें थोड़ा सा और तोड़ लेंगे तो हाथों से मसल मसल के हम इसे तोड़ लेंगे। अच्छा, तो ये जो पैकेट है मुश्किल से 10 से 12 या 15 रुपए का पैकेट आता है और इसे इस तरह से तोड़ने के बाद हम इसे मेज़र कर लेंगे। तो ये यहाँ पर मैंने एक मेज़रमेंट कप लिया है, इसमें हम डाल करके सेवैयाँ को मेज़र करेंगे और आज हम जो है सिर्फ एक कप जो है सेवैयाँ से इसे बनाने वाले हैं। एक कप सेवैयाँ से आप 4 से 5 लोगों के लिए ये जो सेवैयाँ है वो सर्व कर सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं आगे हमें क्या-क्या करना है। अब पैन में हमें यहाँ पे 2 टेबल स्पून जितना घी डालना होगा, इससे ज़्यादा घी नहीं लगेगा, सिर्फ इतना ही हमें घी चाहिए। और इसी के साथ अपने पसंद के आप ड्राई नट्स, ड्राई फ्रूट्स जो है उन्हें चॉप कर लीजिए और थोड़ा सा तेल, अ, घी में रोस्ट कर लीजिए। तो इसे आप ऑयल में भी बना सकते हैं, अगर आप रिफाइंड ऑयल में बनाना चाहते हैं तो उसमें भी बना सकते हैं। रोस्ट कर लेंगे और जब तक कि इनका कलर चेंज नहीं हो जाता है तब तक आपने इसे रोस्ट करना है। और यहाँ पर मैंने, अगर मैं ड्राई फ्रूट्स की बात करूँ तो काजू, बादाम, किशमिश, चिरौंजी, पिस्ता, इन सबको लिया हुआ है, क्योंकि बहुत बारी जब मैं सिर्फ ड्राई नट्स लिखती हूँ तो आप लोग कमेंट करके पूछते हैं कि कौन-कौन से लेने हैं। तो यहाँ पर मैंने सिर्फ वही बेसिक अपने जो ड्राई नट्स होते हैं, ड्राई फ्रूट्स होते हैं, वही लिया है। इन्हें हम रोस्ट करके इस तरीके से फ्राई करके निकाल लेंगे और बचे हुए घी में ये जो हमारी सेवैयाँ हैं इनको हम डाल देंगे। और इसके बाद जो है हम इसे रोस्ट करेंगे जब तक कि इसका बहुत ही प्यारा सा कलर नहीं आ जाता है। यहाँ पे आपको एक बात का ध्यान रखना होगा कि जो बर्तन आपको यूज़ करना होगा ये थोड़ा भारी बर्तन यूज़ करना होगा। अगर हल्का बर्तन होगा तो ये सेवैयाँ बहुत जल्दी धीमी ही आंच पे जलने लगेंगी, इसीलिए मेक श्योर कि आप बर्तन जो है थोड़ा भारी यूज़ करें। और सेकंड चीज़ कि आपको इसे छोड़ना नहीं है। आप इस रेसिपी के साथ ऐसा नहीं कर सकते कि थोड़ा साइड में फ़ोन चला लें या दूसरा काम कर लें और ये भी बना लें। नहीं, आपको इसमें पूरा का पूरा ध्यान लगाना होगा क्योंकि ये बहुत जल्दी जल जाती हैं। तो इसीलिए चलाते हुए बिल्कुल धीमी आंच पे मैंने इसे रोस्ट किया है और अभी आप देख सकते हैं इसका जो कलर है वो बहुत ही प्यारा सा कलर आ गया है।
और हम यहाँ पर इसमें जो है ऐड करने वाले हैं हाफ़ कप जितना दूध। सिर्फ इतना ही दूध यूज़ करेंगे और इसको इस तरह से डालने के बाद हम इसे फटाफट से मिक्स करेंगे। देखिए ये इतना दूध इस sevai के लिए तो बहुत ही कम है, लेकिन हम इसको दम देने वाले हैं, यानी कि हम इसी तरीके से इसे कम दूध में ढक कर के रख देंगे। इससे क्या होगा कि जो सेवैयाँ हैं ये थोड़ी सॉफ्ट हो जाएंगी और जब हम इसकी Kimami Sevaiyan बनाएंगे तो वो sevai जो है कड़ी नहीं पड़ेंगी। आप चाहे कितनी भी देर तक के लिए इन सेवैयों को रखिएगा। तो इसीलिए इस तरह से हम दूध का दम देते हैं। आप चाहें तो पानी का दम भी दे सकते हैं। एक्चुअली में इसे कवर करके रखने को बोलते हैं दम देना। तो बस हम 15 से 20 मिनट के लिए इसे छोड़ देंगे। अब हम यहाँ पे एक साइड में एक पैन लेंगे, इसमें हम आधे कप जितना चीनी डाल देंगे और आधे कप शक्कर में हम डालेंगे एक कप जितना पानी। और यहाँ पर हमें क्या करना है, इस चीनी और पानी को घोल करके पका लेना है। आपको यहाँ पर एक तार या दो तार की चाशनी नहीं बनानी है, इसीलिए आप आराम से मीडियम फ्लेम पे कुक कर सकते हैं ताकि फटाफट से चीनी घुल जाए। और ये देखिए चीनी हमारी घुल चुकी है और घुलने के बाद आप इसे दो से तीन मिनट के लिए पका लीजिए। पकाने के बाद आपको चेक ऐसे करना है कि जब आप इसे इस तरह से उंगलियों के बीच लगा करके देखेंगे तो आपको ऐसा फील होगा कि आपने ऑयल लिया हुआ है और आपके हाथ में कोई भी तार नहीं बनेगा इसका। तो बस आपको ऐसा फील होगा कि आप हाथ में ऑयल या फिर घी लगा रहे हैं। इतना हमें इसे गाढ़ा कर लेना है। और बस अब हम जो है ये हमारी जो शुगर सिरप है ये तैयार हो चुका है। इसमें हम बहुत ही अच्छे कलर के लिए ये ऑरेंज केसरिया कलर डाल रहे हैं। आप चाहें तो इसे स्किप कर सकते हैं, बगैर कलर के भी बना सकते हैं, पर कलर डालने से इनका बिल्कुल वैसे ही जो कलर है वो आता है जैसे कि ट्रेडिशनली इसे बनाया जाता है। और बस अब हमने गैस को बंद कर दिया है। अब किमैया से, Kimami Sevai को बहुत ही अच्छा फ्लेवर देने के लिए मैं यहाँ पर आधे कप जितना ये मिल्क पाउडर ले रही हूँ। ये स्टेप बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं, इसकी जगह पर डायरेक्ट मावा यूज़ कर सकते हैं। और तीन टेबल स्पून जितना पानी डाल रही हूँ और इसे अच्छी तरीके से हम मिक्स कर लेंगे और ये बहुत ही आराम से अच्छे से मिक्स हो जाएगा जब तक कि ये लम्स फ्री नहीं हो जाता है। तो ट्रेडिशनली जैसे मैं बताऊँ तो इस रेसिपी में मावा डलता है, लेकिन अगर मावा नहीं है और आप इस रेसिपी को बनाना चाहते हैं तो आप इस तरीके से मिल्क पाउडर को पानी में घोल करके एक गाढ़ा सा पेस्ट बना लीजिए और इसको यूज़ कर सकते हैं मावे की जगह पे। टेस्ट आपको बिल्कुल वैसे ही लगेगा जैसे कि मावे का होता है। और ये देखिए ये तैयार हो गया है, इससे ज़्यादा पतला हमें पेस्ट इसका नहीं बनाना है। तो चलिए अब हम सेवैयाँ को देख लेते हैं। तो ये देखिए सेवैयाँ हमारे अच्छे से फूल चुकी है और इसने दूध को भी सारा एब्जॉर्व कर लिया है। और इसे हम एक बारी ऐसे उलट पुलट देंगे। इसके बाद हम उसमें गरम गरम शुगर सिरप जो है उसे ऐड करेंगे।
और इसे अब हम जो है मिक्स करेंगे और गैस को ऑन कर लेंगे। तो यहाँ पर गैस को ऑन करने के बाद आपको इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और फिर हम इसने इसे जो है पकने के लिए रखेंगे। तो यहाँ पर अब इसे पकने में ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा, चार से पाँच मिनट में ही ये पक जाएगी, क्योंकि एक बार हमने दूध का दम दे दिया था तो चाशनी में मतलब जो हमारा शुगर सिरप है इसमें ये फटाफट से पक जाएगी। और इस तरीके से क्या होता है कि जब भी, भी आप सेवइयाँ बनाएंगे, आप इसे कितनी भी देर के लिए रखें रखें ये अकड़ेगी नहीं और कड़ी नहीं पड़ेगी। और इसमें ये जो हमने मिल्क पाउडर का मिक्सचर बनाया हुआ था उसे हम ऐड कर देंगे। और जैसे कि मैंने पहले ही बताया है कि अगर आपके पास मिल्क पाउडर का मिक्सचर नहीं है तो आप यहाँ पे मावा यूज़ कर सकते हैं या फिर आप इन दोनों ही चीज़ों को स्किप भी कर सकते हैं। और बस इसे फटाफट से हम मिक्स कर देंगे। और मिक्स करने के बाद बस आपने इसे फिर से दोबारा से ढक करके पका लेना है लगभग चार से पाँच मिनट के लिए और फिर हमारी किमैया Kimami Sevaiyan तैयार हो जाएंगी। यहाँ पे मैं आपको एक बात बताऊँ, जब आप इसे गर्मा गर्म खाओगे तो इसका फ्लेवर अलग होगा, जब आप इसे एक से दो घंटे ठंडा करके खाओगे तो इसका फ्लेवर अलग होगा। तो ये देखिए, ये गर्मा गर्म हमारी Kimami Sevaiyan बन करके तैयार हो चुकी हैं। और अभी आपको लग रहा होगा तो ये तो काफ़ी स्टिकी हैं, तो हाँ, जब हम ये सीरे वाली सेवइयाँ बनाते हैं तो ये स्टिकी ही होती हैं। लेकिन अगर आप इसे ऐसे ढक करके दो घंटे के लिए छोड़ देंगे, एक दो घंटे के लिए, तो आप देखेंगे कि ये बिल्कुल खिली खिली हो जाएंगी और एक्स्ट्रा इसका जितना भी मॉइस्चर था वो ख़त्म हो जाएगा। लेकिन सेवइयाँ में कम से कम इतना मॉइस्चर तो होना ही चाहिए कि आप इसे आराम से स्टोर कर सकें और ये कड़ी नहीं पड़े। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से ये तीन से चार घंटे तक आराम से इसी पैन में रखी हुई थी और अब आप देख सकते हैं इसे कुछ भी नहीं होने वाला और ये कितनी ज़्यादा खिली खिली बन करके तैयार हुई हैं। तो इस तरीके से आप Kimami Sevaiyan को बनाइएगा। हाँ, थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लग जाता है, लेकिन खाने में रेसिपी बहुत ही उम्दा है। और फिर जो हमने ड्राई नट्स जो है तैयार किए थे उसके साथ में आप सर्व कीजिए और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है इस ये रेसिपी। अगर आपने इस रेसिपी को ट्राई किया तो मैं आपसे शर्त लगा के कह सकती हूँ कि आप दूध वाली सेवइयाँ भी भूल जाएंगे। तो I hope आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करने में ज़रा से भी कंजूसी और देरी मत कीजिएगा। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और मैं कोशिश करती हूँ कि मैं डिफरेंट टाइप की रेसिपीज़ आप लोगों के साथ में शेयर करूँ हरदम। तो मिलते हैं इसी तरीके की और नई नई ढेर सारी रेसिपीज़ के साथ।